मुश्कार दोस्तों, दुनिया का टॉप फोट बॉलार, सुपर इश्टार क्रिष्टियानो रोनाल्डो, जो कि इस वक्त Euro Cup खेल रहे हैं, और इस Euro Cup की टॉप स्पानसर कंपनियां Coca-Cola, जो की एक soft drink कंपनी है, इस soft drink कंपनी को क्रिष्टियानो रोनाल्डो की वज़े से बहु इस conference में, अपने सामने से Coca-Cola की soft drinks को हटा कर, पानी की बोतल उठा लेते हैं, और बै पबलिक को दिखाते हूं कहते हैं, अगवा, जिसका मतलब होता है, पानी है, बै पबलिक को यह पताना चाहते हैं कि मैं इस Coca-Cola को नहीं पीता हूं, मैं कोई भी soft drinks का यूज नहीं करता क्योंकि यह सेहत के लिए बहुत ही जादा हानिकारक होती है, वह कोई डॉक्टर नहीं है, लेकिन बै कहते हैं कि मैं ऐसे किसी भी उत्पात का गलत पिर्चार क्यों करूं, जिससे मेरे fans को धोका मिले हैं, और उनका मानना है कि मैं कोई भी ऐसा brand जो की सेहत के लिए घात तक हो, मैं इसका पिर्चार नहीं करता हूँ, और ना करूंगा, इतना कहने की देरी और कोका कोला के शियर घटने शुरू हो गए, जो कि आज भी घटते जा रहे हैं, लगबख 4 बिलियन डॉलर की घटाती हो गई है, आपका क्या कहना है, उनका ये पक्त सही था या गलत था, ऐसा हमारे देश की क्रिकेटर्स और एक्टर्स को करना चाहिए या नहीं, मुझे कमेंट सेक्षन बताना ना भूले, जय हिन, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले,